हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माई चैनल तो गाईज आज हम बनाएंगे एकदम इंस्टेंट क्रिस्प और फ्रेश चिप्स बिलकुल मार्केट जैसे तो इनको बनाने के लिए आप सबसे पहले पान से साथ आलू ले ले बिलकुल बड़े साइस के आलू ले और इनको आलो के चिप्स जब भी बनाएं तो एद्यान रखें कि आपको बड़े साइस के आलो लेने हैं जिससे। बनाने में में हमें असानी हो। और यह पर मैंने आलो यहांन्ये वही जैशा बनाने में चाहिए है। वही और चिप्स बनाने में हुझ मिलु नहीं नहीं प्रेटर इसी तरीके से आलो兩 के चिप्स बनाते जाएं और उनको पानिये में डालते जाएं और सभी चिप्स बना लेने के बाद आप इन चिप्स को दो से तीन बार अच्छे से धो दें ऐसासा ऐसा करने से आलो के अंदर जो भी एक्स्टर स्टार्च है वो निकल जाएगा और जो आलो के चिप्स हैं वो काफी टाइम तक क्रिस्प बने रहेंगे और ये बनाने के बाद, फ्राइ करने के बाद सौगी नहीं होते हैं तो मैंने इनको दो से तीन बार अच्छे से धूलेना है और उसके बाद जो भी इनके अंदर एक्स्ट्रा पानी है उसको में निकाल दूँगी बिल्कुल इनको ड्राइ कर दूँगी तो इस तरीके से आलो के चिप्स बनाने के बाद उनको आप दो से तीन बार ज़रूर दोई और उनको ड्राइ कर दें एकदम से अब बार है जिससे हमारे चिप्स और भी क्रिस्पी बनेंगे तो यहां पर मैंने उबलता हूँ पानी ले लिया है इस उबलते हुआ पानी में हमें आलो के चिप्स को सिरफ दो मिनिट के लिए डालना है और फट वट से निकाल लेना है ऐसा करने से जो चिप्स है वो बहुत जादा क्रिस्पी बनेंगे और एकदम मापी जैसा टेस्ट आएगा और आपको लगेगा ही नहीं कि आपने ये घर पर बनाए है और उबलती हो पानी में से जब आप चिप्स को निकाल ले तो इस तरह के से किचिन टॉवल ले ले और उस निचे करने से जो चिप्स है उनका पानी जल्दी से सुखेगा तो इस तरह के से मैं सभी चिप्स को अच्छे से एक है करके अलग लग करके पहला दूगी तो इस तरह के से आप आलो के चिप्स को घर पर बनाए और अपने बच्चों को खिलाए क्योंकि एकदम कि उसको आप अच्छे से सुखा दें तो यह स्टैप बहुती ज़रोरी है आलू कि चिप्स को फ्राइक करने से पहरे वह एकदम ड्राइ होने उनके ओपर फानी नहीं होना चाहिए तो यह देखे एकड़म सेरडी है इनको मैंने बहुत अच्छे कर से ट्रय कर दिया है और अलग बरतन में निकाल लिया है और अब इनको अब आलो के चिप्स को एक एक करके तेल में फ्राई होने के लिए और इनको उलिट पलट करके अच्छे से लाइट गोल्डन बाउन होने तक फ्राई कर ले या फिर जब तक कि अच्छे से क्रिस्पन हो जाएं अलो के चिप्स को फ्राई करते टाइम ध्यान रखें कि जब अगर अलो के चिप्स को तरह तेज आज़ पर अगा करेंगे तो एकडम से रख ब्राउन हो जाएंगे अच्छे से क्रिस्प नहीं हो गेल किया करेंगे को अगर इन अगर अलो को अ कर दो तो यह क्रिस्पी बनते हैं तो यह दिखी बिल्कुल हो चुके हैं इनको में निकाल लोगी इसी तरीके से मैं सभी चिप्स को फ्राइ कर लोगी बस एक बात का ध्यान रखें कि जब आप इनको फ्राइ करने के लिए डाले तो जो फ्लेम है वो मेडियम हो या फिर मेडियम आप इनको फ्राइ ना करें क्योंकि तेज आज पर अगर आप फ्राइ करेंगे तो यह जल्दी से कलर पकड़ लेते हैं और ट्रिस्पी नहीं बनते तो यह दिखी बिल्कुल रड़ी है इनको में निकाल लोगी तो यह पर एक टिप है जब भी तेल के अंदर बबल साने बं और क्रंची लग रहे हैं इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक शाट मसाला पावडर और कश्मीरी लाल विश्का पावडर आप चाहें तो इसमें टमाटो पावडर भी डाल सकते हैं बहुत अच्छे से आप इनको मिक्स कर दें तो हमारे इंस्टेंट और एकदम फ्रेश अल तक कर और बाइ बाइ